हेलो फ्रेंड मेरा नाम है इर्फान इस वीडियो में आप लोगों को मेडियम फिटिंग शर्ट कटिंग करना बता रहा हूँ मेडियम फिटिंग का मतलब है ना जादा टाइट और ना जादा लूज मेडियम फिटिंग शर्ट कटिंग तो चलिए इस वीडियो में हम लोग मेडियम फिटिंग शर्ट कटिंग करना सीखते हैं सोल्डर डॉन करेंगे सवा दो इंच सीना 38 है अर्मोल डॉन करेंगे 9 इंच पेट का मार्क लगाएंगे इस टमक का 16,5 इंच पे लमबाई है 28 इंच सवा इंच मार्जिंग प्लस करके मार्क लगाएंगे लमबाई का यह सेम मार्क लगाएंगे मार्क स्टेट करने के लिए धाई इंच मार्क लगाकर मार्क स्टेट करेंगे नेक कॉलर है पंदरा इंच पंदरा का पाचवा हिस्सा तीन इंच होता है दो सुद कम करके पौने तीन इंच पे मार्क लगाएंगे यहां सोल्डर का मार्क लगाएंगे सोल्डर है सारे सत्रा सारे सत्रा का हाफ करेंगे पौने नाव और आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन टोटल सवा नाव यहां सोल्डर का हाफ पौने नाव इंच मार्क लगाएंगे यह मेडियम फिटिंग है फिटिंग के लिए आधा इंच और अंदर लगा सकते है चेस्ट को फोर से डिवाइड करेंगे सीना है 38, 38 का चौथा हिस्सा सारे नाव इंच लूजिंग डेर इंच और सिलाई के लिए मार्जिन आधा इंच यह टोटल आप दो इंच लगा सकते है मेडियम फिटिंग के लिए स्टमक को फोर से डिवाइड करेंगे स्टमक का चौथा हिस्सा सारे आठ इंच लूजिंग डेर इंच आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन हिप को फोर से डिवाइड करेंगे हिप का चौथा हिस्सा पौने 10 इंच, लूजिंग 1.5 इंच और 1.5 इंच मार्जिन यहां से 2 इंच उपर एक मार्क लगाएंगे एपल कट के लिए चैनिस बोटम के लिए 3-4 पौना इंच, एक इंच में 2 सूत कम मार्क लगाएंगे इस मार्क पे हम बैक कटिंग करेंगे 5 लिए चान्व2 यहां सकता सकता्फिया इंच मार्क लिए चैनिसर भाएंगे पुझता पेलिए ओर शाहरा बाठीग पेलिए घचे लोकाईजाएंगे खыч़ फ्रेंट कटिंग हो चुका है, अब हम बैक कटिंग करेंगे, यह पाउना इंच पे जो हमने मार्क लगाया है, यह मार्क यहां उठा लेना है, फ्री फोर पाउना इंच का इस जो मार्क है, इस मार्क को स्टेट करके रखना है, ऐसे, प्रेंट को स्टेट करेंगे, इस मार्क लेकित रेना है, हाफ करेंगे और आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन और यहां से मेडियम फिटिंग में पौना इंच 3-4 मार्क लगाना है हाफ इंच आधा इंच शेप में कट करेंगे शोल्डर कटिंग करेंगे शोल्डर कैसे कटिंग करना है आईए देखते हैं सोल्डर है साड़े सत्रा साड़े सत्रा का हाफ करेंगे और आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन सवा नव इंच यहां से 6 इंच पर मार्क लगाएंगे 6 इंच और यहां से 4 इंच पर मार्क लगाएंगे 4 इंच फरेंट में कॉलर का हाला पौने 3 इंच मार्क लगाया था तो यहां 200 जादा 3 इंच मार्क लगाएंगे जितना फरेंट में लगाया है उससे 200 जादा और यहां डे रेंच और यहां dalam में लगा कमाया उस्टा होलिक लगाएंगे बढा कर पूसे स्लीव कट करेंगे इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे जैसे कपड़े में फोल्ड करते है मैं पेपर में बता रहा हूँ लेकिन जैसे कपड़े में होता है सेम उसे ही बता रहा हूँ यहाँ से सिलाई के मार्जिन के लिए सवा इंच पे मार्क लगाएंगे उपर और नीचे सिलाई के मार्जिन इसका कफ है ढाई इंच तो जितना कफ रहेगा ब्रॉड उतना इस मार्क में रख लेना है लेंथ लंबाई 25 इंच कफ का गुलाई है साड़े नौ साड़े नौ का हाफ करेंगे पौने पांच और एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन सिलाई और प्लीट के लिए आर्मोल डॉण करेंगे सीना है 38 इंच 38 सीना में साड़े चार इंच मार्क लगाएंगे फ्रेंट में हमने आर्मोल डॉण किया है 9 इंच तो यहां 9 इंच मार्क लगा लेना है आधा इंच आप एक्स्ट्रा और लगा सकते हैं फिटिंग के लिए 9 इंच यहां एक 1.5 इंच पे मार्क लगाएंगे और यहां से गुलाई करेंगे ऐसे प्रेंगे यहां शेश शेप में 1.5 इंच ज़्यादा कट करेंगे ऐसे यह बैक साइड है फ्रेंट से आधा इंच बैक साइड बड़ा रहेगा सिलाई का मार्जिन यहां मिडल से इसको हाफ अन हाफ करेंगे आधा करेंगे और यहां से सारे पाचिंच प्रेंगे यहां मिडल से इसको हाफ अन हाफ यहां मिडल यहां मिडल यहां मिडल पाचिंच झाल झाल